जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं polarity in arc welding के बारे में। ठीक है, आइए हम लोग इसके बारे में कुछ जानते हैं। हम लोग ये जानते हैं कि किसी भी इलेक्ट्रिकल सोर्स के अंदर दो तरह का पोलैरिटी होता है। एक, दो तरह का टर्मिनल होता है। एक जैसे सिंपली एक बोलते हैं पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल। ठीक है, चाहे वो एसी करंट सोर्स हो या डीसी करंट सोर्स हो, ये दो ही टर्मिनल होगा और इसी टर्मिनल के साथ जितना भी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है वो कनेक्ट होता है। अगर डीसी करंट सोर्स का अगर बात करें तो ये टर्मिनल टाइम के साथ अपनी जगह पे फिक्स होता है, लेकिन जब हम लोग एसी करंट सोर्स का बात करें तो ये टर्मिनल टाइम के साथ चेंज होते रहता है, मतलब इसका पोलैरिटी जो है वो चेंज होते रहता है। अगर हम लोग बात करें आर्क पोलैरिटी के बारे में तो आर्क पोलैरिटी बेसिकली होता है कि जब हम लोग किसी पावर सोर्स टर्मिनल के साथ इलेक्ट्रोड को कनेक्ट करते हैं तो जनरली इस कनेक्शन को हम लोग पोलैरिटी टर्म से डिस्क्राइब करते हैं। अगर हम लोग डीसी पावर सोर्स का यहाँ पर हम बात करते हुए इसको अगर डिस्क्राइब करता हूँ तो मतलब इसको इस तरह से बोल सकते हैं कि पावर सोर्स, जैसे मैं यहाँ बता रहा हूँ कि जैसे आ, मेरे पास एक डीसी पावर सोर्स है, ठीक है, डीसी पावर सोर्स है जिसमें दो टर्मिनल है, पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल, और यहाँ पर मेरा इलेक्ट्रोड है। अगर मैं इसको इसके साथ कनेक्ट कर दूँ और वर्क पीस, ये मेरा वर्क पीस है, वर्क पीस है और ये मेरा इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड है, ठीक है, ये पॉजिटिव टर्मिनल पे है और ये मेरा नेगेटिव टर्मिनल पे है। तो इस तरह से हम लोग इसको बोलते हैं कि यहाँ पर हमने जैसे डिफिनीशन बताया था कि पावर सोर्स टर्मिनल के साथ इलेक्ट्रोड का इलेक्ट्रिकल कनेक्शन जो होता है उसको जनरली हम लोग पोलैरिटी टर्म से डिस्क्राइब करते हैं। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोड का हमने इस तरह से क्या कर दिया, इलेक्ट्रिकल कनेक्शन कर दिया पावर सोर्स के साथ। और इसी तरह से अगर हम लोग यहाँ पर देखें तो जैसे इसमें एक बार हमने क्या किया था, पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया था, और यहाँ पर इलेक्ट्रोड का हम लोग नेगेटिव टर्मिनल के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं कुछ इस तरह से, और वर्क पीस को हम लोग पॉजिटिव टर्मिनल के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर भी है डीसी पावर सोर्स है, ठीक है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हम लोग जो पोलैरिटी का है वो चूज़ क्यों करते हैं, या सिंपली बोल सकते हैं कि पोलैरिटी को चूज़ करना, राइट पोलैरिटी इसलिए ज़रूरी है कि उस बिना उसके, मतलब बिना राइट पोलैरिटी का जो वेल्डिंग का जो क्वालिटी होगा, ठीक है, और उसका स्ट्रेंथ होगा वो अच्छा नहीं हो पाएगा। या सिंपली बोल सकते हैं कि जो वेल्डिंग क्वालिटी जैसे स्पैटर का फॉर्मेशन, जो बैड पेनिट्रेशन, ये सब प्रॉब्लम उसमें आ सकता है। इसीलिए हम लोग को वेल्डिंग करने से पहले उसके पोलैरिटी को समझना ज़रूरी है। आइए अब लोग हम लोग समझते हैं कि डीसी पावर सोर्स का यूज़ करते हुए इलेक्ट्रोड का अगर कनेक्शन अलग अलग तरीके से करते हैं तो कितने टाइप का पोलैरिटी बेसिकली बनता है। ठीक है, तो पोलैरिटी, टाइप्स ऑफ पोलैरिटी के बारे में भी पढ़ते हैं। टाइप ऑफ पोलैरिटी का बात करें तो इसमें बेसिकली दो तरह का पोलैरिटी होता है। एक direct current electrode positive polarity, जिसको हम लोग रिवर्स पोलैरिटी बोलते हैं। दूसरा होता है डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड नेगेटिव, जिसको हम लोग बोलते हैं स्ट्रेट पोलैरिटी भी बोलते हैं। और एक एसी पोलैरिटी भी होता है, जो दोनों को अगर एक साथ मिला दे तो उसको हम लोग सिंपली एसी पोलैरिटी बोलते हैं। चलिए अब एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि जो ये डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव है, ठीक है, इसमें क्या होता है। क्योंकि हम लोग ये जानते हैं कि अगर किसी पावर सोर्स से अगर पावर सप्लाई हो रहा है तो उसके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होगा और इस पोटेंशियल डिफरेंस के कारण जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करता है। तो यहाँ पर भी इसी तरह से होता है कि इलेक्ट्रॉन नेगेटिव टर्मिनल यानी आ, मतलब वर्कपीस से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव कर रहा है। इससे पहले मैं बता दूं कि डी सी ई पी क्या होता है कि डी सी ई पी में क्या होता है कि जब इलेक्ट्रोड को पॉजिटिव टर्मिनल और वर्कपीस को नेगेटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है, पावर सोर्स के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के साथ इलेक्ट्रोड को कनेक्ट कनेक्ट किया जाता है, तो उस कंडीशन में हम लोग इसको बोलते हैं डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव। ठीक है, और जस्ट इसका उल्टा कि जब हम लोग किसी डीसी पावर सोर्स के साथ इलेक्ट्रोड को हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रोड को नेगेटिव टर्मिनल और वर्कपीस को पॉजिटिव टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देते हैं, तो उस तरह के कनेक्शन को हम लोग मतलब उस तरह के कनेक्शन से जो पोलैरिटी मिलता है तो उस पोलैरिटी के लिए हम लोग उससे बोलते हैं direct current electrode negative polarity, या सिंपली उसको स्ट्रेट पोलैरिटी भी बोलते हैं। ठीक है, तो पहले हम लोग बात करते हैं डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होता है कि हाई पोटेंशियल डिफरेंस के कारण जो इलेक्ट्रॉन होता है नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ टेंड करता है। ठीक है, सिमिलरली यहाँ से प्रोटॉन भी इधर आएगा। ठीक है, ऑब्वियसली यहाँ से कुछ प्रोटॉन भी आता है पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव के टर्मिनल की तरफ, लेकिन इलेक्ट्रॉन का जो डेंसिटी होता है वो मूव करने का जो डेंसिटी होता है प्रोटॉन के रिस्पेक्ट में काफ़ी ज़्यादा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं electron high velocity. High velocity कहने का मतलब मतलब ऐसे बोल सकते हैं वेरी हाई वेलोसिटी के साथ जो इलेक्ट्रॉन है वो इस पर स्ट्राइक करता है, और हाई वेलोसिटी होने के कारण इसका काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण जैसे ही ये इस पर स्ट्राइक करता है, इलेक्ट्रॉन जैसे ही इस इलेक्ट्रोड पर स्ट्राइक करता है तो इसका टोटल काइनेटिक एनर्जी जो होता है हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, जिसके कारण क्या होगा कि इस इलेक्ट्रोड के ऊपर काफ़ी ज़्यादा हीट जनरेट होगा और साथ ही साथ जो इसके बीच में एयर गैप है इसको भी आयोनाइज करते हुए आगे बढ़ता है, जिसके कारण एक आ, हम बोल सकते हैं कि इस आयोनाइजेशन के कारण जो इसके आसपास का एयर है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है, मतलब हीट काफ़ी ज़्यादा डेवलप होने लगता है। और साथ साथ इसके स्ट्राइकिंग के कारण जो इलेक्ट्रोड टिप है वो टिप काफ़ी ज़्यादा हीटअप हो जाता है, जिससे अगर ये मान लेते हैं कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है तो इलेक्ट्रोड मेल्ट होना शुरू हो जाएगा और मेटल का डिपोजिशन इस वर्कपीस पे आना शुरू हो जाएगा। बट अगर हम लोग बात करें कि वर्कपीस का, तो वर्कपीस से क्या होगा कि मतलब मेटल का इरोजन होगा, लेकिन इस पर बहुत ज़्यादा हीट डेवलप नहीं होगा जितना इस पर हीट डेवलप हो रहा है। तो जनरली इस पर जो इसके टिप पर जो हीट जो जनरेट हो रहा है वो नियरली सेवेंटी परसेंट हीट यहाँ पर डेवलप होता है और थर्टी परसेंट हीट यहाँ पर डेवलप होता है। बहुत सारे बुक में आपको sixty six to seventy five percent ही मिल जाता है, तो मैंने सिंपली इसको सेवेंटी परसेंट लिख लिया है, ठीक है। सेवेंटी परसेंट हीट आपको यहाँ पर जनरेट होता है और थर्टी परसेंट हीट इस पोलरिटी के केस में वर्क पीस पर डेवलप होता है। इससे क्या होगा कि जैसे आप देख रहे हैं हीट का डिपोजिशन यहाँ पे ज़्यादा है और यहाँ पे कम है, तो इससे होता है कि जो अगर थिक थिक मेटल है, ठीक है, मतलब वर्कपीस अगर थिक है तो उस केस में जो मतलब बोल सकते हैं कि या ऐसे बोल दीजिए थिक मेटल है या ऐसा मटेरियल जिसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है वो कम्प्लीटली फ्यूज नहीं हो पाता है, ठीक है। अगर इस तरह के पोलरिटी का यूज़ करें तो इस केस में जो अगर थिक मेटल होगा या ऐसा मटेरियल जिसका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है वो कम्प्लीटली फ्यूज नहीं हो पाएगा, या ऐसे बोल सकते हैं कि कम्प्लीटली ढंग से वेल्ड नहीं हो पाएगा, ठीक है। या ऐसा बोल सकते हैं कि जो पेनिट्रेशन है, वेल्डिंग पेनिट्रेशन है वो कम रह जाता है, ठीक है। और इसके साथ साथ हाई रेनफोर्समेंट भी डेवलप होता है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर हाई रेनफोर्समेंट मतलब जब हम लोग इसका नोमेनक्लेचर पढ़ेंगे वहाँ पर मैं डिटेल में बताऊँगा कि जैसे मेटल का डिपोजिशन, जिस सिंपली इसको रेनफोर्समेंट बोलते हैं, जैसे वेल्ड कर रहे हैं तो इस पर किस तरह से मेटल का डिपोजिशन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर क्योंकि बहुत तेज़ी से इलेक्ट्रोड, अगर कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड है तो बहुत तेज़ी से एक इलेक्ट्रोड का कंज्यूम हो रहा है ड्यू टू द जनरेशन ऑफ हाई हीट, तो उससे क्या होता है कि अगर आप सही तरीके से अगर मतलब अपने वेल्डिंग करते समय स्पीड का ध्यान नहीं रखा तो रेनफोर्समेंट किसी पार्टिकल पॉइंट पे ज़्यादा हो जाएगा, रेनफोर्समेंट क्रिएट होने का चांसेस बढ़ जाता है, ठीक है, जिससे जो वेल्डिंग इफिशियंसी है, मतलब जो वर्क पीस के ऊपर जो वेल्डिंग इफिशियंसी है वो कम हो जाएगा, ठीक है। बट इसका एक फ़ायदा भी है, जस्ट इसके अपोजिट में हम लोग बोल सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन का जो स्ट्रीम है वो बेस मेटल से काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, जो इलेक्ट्रॉन जो है बेस मेटल से काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, यानी बेस मेटल के सरफेस पर अगर किसी भी तरह का इम्प्योरिटी है वो भी तेज़ी से रिमूव होगा, ठीक है। तो ऐसे किसी भी तरह का इम्प्योरिटी करने का मतलब, अगर वैसे तो वेल्डिंग करते समय बेस मेटल को क्लीन कर लेना चाहिए, अगर किसी कारण से कम्प्लीटली क्लीन नहीं हो पाया, ठीक है, और इस तरह का पोलैरिटी का, इस तरह का पोलैरिटी का यूज़ कर रहे हैं, तो उस केस में क्या होगा कि इसे मतलब कोई केस मान लेते हैं, जैसे इस पर किसी तरह का ऑयल कोटिंग है, ठीक है, या किसी तरह का पेंट का कोटिंग है, या किसी तरह का ऑक्साइड लेयर आ गया इसके ऊपर, ठीक है, और वेल्डिंग करना शुरू कर दिए इस तरह का पोलैरिटी का यूज़ करते हुए, तो वो भी क्या होगा, तेज़ी से यहाँ से रिमूव हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो स्लैग इंक्लूजन होता है, जैसे मतलब वेल्डिंग करते समय जो इम्प्यूरिटी ट्रैप्ड हो जाता है, ठीक है, उसका चांसेस कम हो जाएगा, ठीक है। बेस मेटल पर जैसे वेल्डिंग करते समय इसमें किसी भी तरह का इम्प्यूरिटी रह जाए तो उसका रहने का चांसेस इस तरह के पोलैरिटी में कम होता है। और इलेक्ट्रॉन के फ्लो के कारण जो बेस मेटल का जो क्लीनिंग एक्शन होता है, इसको हम लोग सिंपली ऑक्साइड क्लीनिंग एक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। जो मतलब इलेक्ट्रॉन के फ्लो के कारण सरफेस अपने आप क्लीन हो गया वेल्डिंग के समय, तो इस तरह के प्रोसेस को हम लोग सिंपली ऑक्साइड क्लीनिंग एक्शन बोलते हैं, ठीक है। इस एक्शन से क्या होता है, इंक्लूजन, जो वेल्डिंग इंक्लूजन डिफेक्ट होता है वो कम हो जाता है, ठीक है। तो ये इसका कुछ मेरिट और डिमेरिट का बात करें, प्रोस एंड कॉन्स का बात करते हैं। तो ये कुछ इसके मेरिट बोल सकते हैं, इसके प्रॉन्स है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला है कि जैसा अभी हमने बताया कि less chances of inclusion defect करने का मतलब यहाँ पर जैसे हमने बताया कि मतलब कि ऑक्साइड क्लीनिंग एक्शन होता है, जिसके कारण इसमें किसी भी तरह का इंक्लूजन का चांसेस कम हो जाता है, ठीक है। दूसरा है कि फास्ट वेल्डिंग प्रोसेस, चूँकि यहाँ पर इलेक्ट्रोड जो होता है इलेक्ट्रॉन का स्ट्राइक इलेक्ट्रोड पे होता है, जिसके कारण इलेक्ट्रोड पर हीट जनरेट होता है और हीट जनरेशन के कारण ये तेज़ी से मेल्ट होता है। तो इससे क्या होता है कि जो वेल्डिंग प्रोसेस जो होता है वो फास्ट हो जाता है, बट हमें ध्यान रखना है स्पीड का, ठीक है। प्रॉपर स्पीड के साथ हम लोग प्रॉपर स्पीड का ध्यान रखें तो वेल्डिंग प्रोसेस फास्ट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है good performance of welding for thin plate. क्योंकि थिन प्लेट पर अगर हम लोग हीट डिपोजिशन ज़्यादा कर दे तो वहाँ पर हम लोग जस्ट इसका पहले उल्टा समझते हैं कि अगर थिन प्लेट पर अगर हम लोग हीट डिपोजिशन बहुत ज़्यादा कर दें तो वहाँ पर क्या होगा कि उसमें आ, किसी तरह का डिस्टॉर्शन आना शुरू हो जाएगा और रेसिडुअल स्ट्रेस डेवलप होना डेवलप होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो वर्क पीस होता है तो वहाँ पर हीट अफेक्टेड जोन या इस पर बोलते हैं कि यहाँ पर जो हीट का जो जनरेशन हो रहा है वो थोड़ा सा अदर जो पोलरिटी है, ठीक है, इस तरह का polarity D C E N के रिस्पेक्ट में थोड़ा सा कम होता है, जिसके कारण क्या होता है कि थिन प्लेट को ईजिली मतलब वेल्ड किया जा सकता है, जिससे मतलब सिंपली बोल सकते हैं कि वहाँ पर परफॉर्मेंस वेल्डिंग का अच्छा होता है थिन प्लेट के लिए यहाँ पर, ठीक है। अब नेक्स्ट है इसमें suitable for joining metal with a low melting point. कुछ मेटल ऐसा होता है जिसका मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी कम है, तो उस केस में हम लोग इस तरह के पोलरिटी का यूज़ करते हैं, क्योंकि जिस बेस मेटल को अगर ज्वाइन करना है तो वहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि इस तरह के पोलरिटी में हीट का जनरेशन वहाँ पर कम होता है। तो इस तरह का जैसे बोल सकते हैं कि इस तरह का low melting point such as क्या हो जाएगा, कॉपर, जैसे मान लीजिए कॉपर हो गया, एल्युमिनियम हो गया, कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, ठीक है, कॉपर एंड एल्युमिनियम, इस तरह से इस तरह के मटेरियल जिसका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है, इस तरह के पोलरिटी के साथ हम लोग वेल्ड कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका कुछ कॉन्स भी है, डिमेरिट भी है, इसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो इसके अगर डिमेरिट की बात करते हैं, इसके कॉन्स की बात करते हैं, तो इसमें सबसे पहला आता है कि shorter electrode life for non consumable electrode. अगर कोई जैसे मान लेते हैं कि टंगस्टन इनर्ट गैस वेल्डिंग की बात करें तो वहाँ पर जो इलेक्ट्रोड होता है नॉन कंज्यूमेबल होता है। अगर उस तरह के वेल्डिंग में अगर किसी कारण इस तरह का पोलरिटी यूज़ कर ले तो उस केस में उसके इलेक्ट्रोड का लाइफ कम हो जाएगा। तो जहाँ पर नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड होता है वहाँ पर इस तरह के आ, आ, क्या बोलते हैं कि पोलरिटी, इस तरह का पोलरिटी का यूज़ कर हम लोग वेल्डिंग नहीं कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा है हाई लेवल ऑफ रेनफोर्समेंट, जैसे इसके बारे में बता रखा है हमने, high level of reinforcement if speed is not adjust properly. जैसे भी हमने बताया कि अगर हम लोग ने इसका वेल्डिंग करते समय स्पीड का ध्यान नहीं रखा तो किसी एक पार्टिकुलर जगह पर ही क्या होगा कि जो मेटल है वो कलेक्ट होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इस टाइम में जो मेटल होता है काफ़ी तेज़ी से, सॉरी जो इलेक्ट्रोड होता है वो काफ़ी तेज़ी से मेल्ट हो रहा होता है।
ठीक है। नेक्स्ट है it is not suitable for the thick plate. Simple है, बता रखा था ये थिन प्लेट के लिए होता है तो सिंपल सा बात है थिक प्लेट के लिए यूज़ नहीं होगा। और सिमिलरली जिसका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है उसके लिए यूज़ नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर जो होता है पेनिट्रेशन जो होता है वो ढंग से नहीं हो पाता है। अगर थिक प्लेट है तो उसका वेल्डिंग जो पेनिट्रेशन जहाँ तक उसको पेनिट्रेट करके वेल्ड करना चाहिए था वहाँ तक वो पेनिट्रेट करके वेल्ड नहीं कर पाता है, क्योंकि यहाँ पर जो हीट का इंक्लूजन होता है वो काफ़ी कम होता है इसके रेस्पेक्ट में। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं direct current electrode negative polarity के बारे में, जिसको हम लोग सिंपली स्ट्रेट पोलैरिटी भी बोलते हैं। इस तरह के पोलैरिटी में क्या होता है कि जो इलेक्ट्रोड होता है वो इलेक्ट्रिक पावर सोर्स, जो भी डीसी पावर सोर्स है या एसी पावर सोर्स है, जनरली हम डीसी का बात कर रहे हैं, ठीक है, तो जो इलेक्ट्रिक पावर सोर्स के पॉजिटिव टर्मिनल के साथ वर्क पीस और नेगेटिव टर्मिनल के साथ इलेक्ट्रोड का कनेक्शन होता है, इसलिए हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रोड नेगेटिव पोलैरिटी। ठीक है, direct current electrode negative polarity. अब क्या होगा, जैसे हमने बताया था कि अभी इलेक्ट्रोड पॉजिटिव होता है तो क्या होता है, तो यहाँ पर क्या होगा कि अब हाई पोटेंशियल डिफरेंस दोनों के बीच में, इलेक्ट्रोड और वर्कपीस के बीच में, अब इलेक्ट्रॉन नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करेगा और इलेक्ट्रॉन के, चूँकि इलेक्ट्रॉन का यहाँ पर स्पीड काफ़ी ज़्यादा होता है तो इसका टोटल काइनेटिक एनर्जी जो क्या होगा, जैसे यहाँ पर स्ट्राइक करेगा तो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा और साथ ही साथ जो इसके बीच का एयर है उसको भी आयोनाइज करता हुआ इलेक्ट्रॉन आगे बढ़ता है। ठीक है, ये चीज़ हम लोग कई बार पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर क्या होगा कि अब जो हीट जो होगा जनरेट इलेक्ट्रोड पर जस्ट उल्टा हो जाएगा। नियरली यहाँ पर थर्टी परसेंट हीट इलेक्ट्रोड पे जनरेट होता है और नियरली सेवेंटी परसेंट जो हीट होता है वर्कपीस पे जनरेट होता है। इसके साथ साथ इलेक्ट्रॉन का हाई वेलोसिटी होने के कारण इसका जो पेनिट्रेशन होता है वो भी काफ़ी अच्छा होता है। आप इस तरह से बोल सकते हैं कि जो पेनिट्रेशन होगा, ठीक है, मेटल का, ठीक है, या बेस मेटल का, उस पर काफ़ी अच्छा पेनिट्रेशन होगा, जिसके कारण थिक मेटल को भी हम लोग इजीली वेल्ड कर सकते हैं। बट इस तरह के वेल्डिंग में आपको एक चीज़ ध्यान रखना पड़ेगा, जैसे अभी हमने बताया था कि सॉरी, जैसे हमने बताया था कि यहाँ पर अगर क्लीनिंग का बात करें तो यहाँ पर ऑक्साइड क्लीनिंग मतलब ढंग नहीं हो पाएगा। यहाँ पर ऑक्साइड क्लीनिंग का बात करें तो ऑटोमेटिक जो क्लीनिंग बोल रहे थे इस केस में इस तरह से यहाँ पर नहीं होगा। तो इस तरह का जब पोलैरिटी का यूज़ करते हैं तो बेस मेटल जो है उसको वेल्डिंग करने से पहले अच्छी तरह से क्लीन करना ज़रूरी होता है, ताकि उसमें किसी भी तरह का इंक्लूजन जो डिफेक्ट है वो ना रहे। ठीक है, इंक्लूजन के कारण कोई भी डिफेक्ट है वो ना रहे। अगर अगर हमने क्लीन नहीं किया तो क्या होगा, वेल्डिंग करने के बाद आ, आ, क्या बोल सकते हैं, जो डिफेक्ट है वो ऊपर पॉपअप हो सकता है।
अब इसके कुछ मेरिट्स की बात करते हैं कि इसमें क्या-क्या मेरिट है। तो यहाँ पर जो इसके कुछ मेरिट है, इसमें हम लोग देखते हैं कि सबसे पहले इससे बात करें तो इसमें क्या होता है, गुड पेनिट्रेशन होता है, ठीक है, बताया था क्यों होता है, गुड पेनिट्रेशन होता है मेटल का, पॉसिबल है, गुड पेनिट्रेशन मेटल का पॉसिबल है। इससे क्या हुआ कि इससे आ, किसी भी तरह का हाई मेल्टिंग पॉइंट, किसी मटेरियल का मेटल का मेल्टिंग पॉइंट अगर हाई है उसे भी इजीली वेल्ड किया जा सकता है, या थिक प्लेट है उसे भी वेल्ड किया जा सकता है, जैसा मैंने पहले बताया था, ठीक है। इस तरह का आ, जो वेल्डिंग है वो जैसे हाई मेल्टिंग पॉइंट वाला मेटल जैसे स्टेनलेस स्टील हो गया, और निकल एलॉय हो गया, टाइटेनियम हो गया, उस तरह का जो मटेरियल होता है उस तरह के मेटल को वेल्ड करते समय इस तरह का पोलैरिटी का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। अब इसके कुछ डिमेरिट्स की बात करें, इसके कॉन्स की बात करें तो इसका सबसे बड़ा डिमेरिट होता है कि जैसे मैंने लिखा है कि ब्रॉडर हीट अफेक्टेड जोन, ठीक है। अब यहाँ पर समझिए कि इसका जो हीट अफेक्टेड जोन है, जो इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक करता है और गैस आयोनाइज होता है, तो ज़्यादा से ज़्यादा जितना मुझे वेल्ड करना है, ठीक है, अगर मेरा मान लीजिए कि वेल्डिंग इतना ही पार्ट में करना था, लेकिन इसके अलावा भी, ठीक है, जो एडजेसेंट पार्ट है वहाँ तक ये मेटल को इफ़ेक्ट करता है, मतलब इसका हीट अफेक्टेड जोन जो होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। इससे क्या होता है कि जो डिस्टॉर्शन है मेटल के अंदर, जो डिस्टॉर्शन है या स्ट्रेस जो डेवलप होता है, रेसिडुअल स्ट्रेस बोल सकते हैं, वो जो डेवलप होता है वो ज़्यादा होता है, जिससे मतलब क्या होगा कि मेटल के अंदर डिफेक्ट आ जाता है, ठीक है। और इसके अलावा एक और इसमें आप ऐड कर सकते हैं कि जो मतलब कोन्स में एक और ऐड कर सकते हैं कि जो मेटल डिपोजिशन होता है वो काफ़ी स्लो होता है अगर बात करें तो इसके रिस्पेक्ट में, ठीक है, डी सी ई पी के रिस्पेक्ट में डी सी ई एन में मेटल डिपोजिशन रेट भी स्लो होता है, ठीक है। इसके अलावा इसमें एक और चीज़ है कि not suitable for thin plate, मैं इसके बारे में काफ़ी डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। थिन प्लेट के लिए बहुत ज़्यादा सूटेबल नहीं है। अगर थिन प्लेट का आप इस तरह के पोलैरिटी से वेल्ड करेंगे तो वेल्ड नहीं होगा, दो पीस में कट हो जाएगा, ठीक है, वहाँ से पूरी तरह से दो पार्ट में कट हो जाएगा, ठीक है। तो थिन प्लेट के लिए इसका हम लोग यूज़ नहीं करते हैं। तो ये कुछ पॉइंट था आपका पोलैरिटी के बारे में, ठीक है। क्योंकि अगला जो टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे, मतलब नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा, तो उसमें इस पोलैरिटी का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, ठीक है। वैसे भी वेल्डिंग करते समय हम लोगों को पोलैरिटी का काफ़ी ध्यान रखना होता है, तभी अच्छा वेल्डिंग पॉसिबल है, ठीक है। तो अपना और अपनों का ध्यान रखिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।